हेलो दोस्तों, Gate Smashers में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं knapsack problem और इस वीडियो में हम knapsack problem से रिलेटेड सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस करने जा रहे हैं जो आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स, आपके कॉलेज या यूनिवर्सिटी लेवल के एग्जाम्स, इवन आपकी प्लेसमेंट्स के लिए भी बहुत ज्यादा बेनिफिशियल होंगे। तो गाइस फटाफट से वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करें अगर अभी तक आपने नहीं किया, and please press the bell button ताकि आपको सारी लेटेस्ट नोटिफिकेशंस मिलती रहे। तो स्टार्ट कर रहे हैं knapsack problem से, जो आती है ग्रीडी टेक्निक के अंदर। और ग्रीडी टेक्निक में जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं उनमें से नैपसेक जो है one of the main, one of the most important problem है। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको बता रहा हूं प्रॉब्लम स्टेटमेंट के बारे में, मतलब एक्चुअल में प्रॉब्लम है क्या, knapsack problem क्या होती है। उसके लिए मैंने यहाँ पे एक न्यूमेरिकल लिया है। न्यूमेरिकल में हमने यहाँ पे क्या लिया है, तीन ऑब्जेक्ट है मेरे पास, ऑब्जेक्ट वन, टू, थ्री। उस ऑब्जेक्ट के कॉरेस्पॉन्डिंग हमारे पास प्रॉफिट है और वेट है। प्रॉफिट हमारे पास पच्चीस, चौबीस, पंद्रह और वेट है अठारह, पंद्रह एंड टेन। तो सबसे पहले नैपसेक जो है, नैपसेक का मतलब क्या होता है, बैग। हमारे पास एक बैग है, उस बैग की कोई ना कोई कुछ ना कुछ कैपेसिटी जो है वो हमें दी हुई है। जैसे यहां पे नैपसेक की कैपेसिटी है बीस। अब आप इसको बीस किलोग्राम ले लो, ग्राम ले लो, milligram, whatever value you want to take, the value is what twenty. मतलब एक बैग है, उस बैग में बीस वेट तक हम डाल सकते हैं। तो यहां पे हमारे पास प्रॉब्लम क्या कह रही है कि मेरे को प्रॉफिट जो है वो मैक्सिमम करना है, मतलब मेरे को प्रॉफिट जो है वो फाइंड आउट करना है और मेरे पास प्रॉफिट जो है फाइनल में सबसे ज्यादा आना चाहिए। तो यहां पे हमारे पास यूज करते हैं हम ऑप्टिमल, मतलब greedy techniques के अंदर जितनी भी टेक्निक आती है, let's say knapsack problem है, हफमैन कोडिंग है, मिनिमम कॉस्ट स्पैनिंग ट्री है, ये सारी प्रॉब्लम्स में हमें फाइंड आउट करना होता है ऑप्टिमल आंसर। और हम अप्रोच कौन सी यूज कर रहे हैं, ग्रीडी। तो यहां पे सबसे पहले अगर मैं बात करूं प्रॉफिट और वेट में से, ऑब्वियसली मैं पहले प्रॉफिट के कॉरेस्पॉन्डिंग ग्रीडी, मतलब मैं पहली टेक्निक लगा रहा हूं जिसमें मैं ग्रीडी हूं, I am greedy about profit. Greedy about profit का मतलब क्या है, या ग्रीडी फॉर प्रॉफिट का मतलब क्या है कि जिस ऑब्जेक्ट का सबसे ज्यादा प्रॉफिट है मैं उसको बैग के अंदर डालूंगा और उससे क्या होगा, मेरे को प्रॉफिट मैक्सिमम आने के चांसेस होंगे। तो let's suppose यहां पे अगर हम प्रॉफिट की बात करें तो देखो तीनों में से सबसे ज्यादा प्रॉफिट किसका है, ऑब्जेक्ट वन का। तो मैंने ऑब्जेक्ट वन को क्या किया, बैग के अंदर डाल दिया और मेरे को प्रॉफिट कितना मिला, पच्चीस। अब जब मैंने ऑब्जेक्ट वन को बैग के अंदर डाला तो उस ऑब्जेक्ट का क्या है, वेट, कितना वेट है, अठारह। तो यानी आउट ऑफ ट्वेंटी मेरा अठारह जो है वो वेट फिल हो गया। मेरे पास सिर्फ कैपेसिटी बची दो की, मतलब अब मैं सिर्फ दो किलो ही या दो मिलीग्राम जितना भी आप ले रहे हो, दो कैपेसिटी ही मैं इसमें भर सकता हूं। तो यानी अब मैं नेक्स्ट क्या करूंगा, नेक्स्ट में अगर मैं बात करूं सेकंड ऑब्जेक्ट की, तो सेकंड ऑब्जेक्ट है ऑब्जेक्ट टू, तो इसकी जो प्रॉफिट है वो है चौबीस।
यानी इसके बाद जो है वो इसी का नंबर आएगा, चौबीस मैक्सिमम है। तो यहां पे चौबीस अगर मैं इसके अंदर डालता हूं, मतलब ऑब्जेक्ट टू इसके अंदर डालता हूं, तो ऑब्जेक्ट टू पूरा तो डाल नहीं सकता क्योंकि इसका वेट कितना है पंद्रह, और ये बैग अब सिर्फ दो वेट ही अब उठा सकता है क्योंकि अठारह इसमें ऑलरेडी भरा हुआ है। तो यानी दो वेट उठाने का मतलब है कि मैं पूरा पंद्रह तो डाल नहीं सकता, यानी मैं अब टू बाय फिफ्टींथ पोर्शन ही इसमें डाल सकता हूं। तो अगर मैं टू किलो इसमें डालूं या टू मिलीग्राम, कोई भी वैल्यू अगर आप लेते हो, let's say अगर मैं टू कैपेसिटी इसके अंदर भरता हूं तो मेरे को पूरा प्रॉफिट मिलेगा चौबीस? नहीं, पूरा प्रॉफिट तो तब मिलेगा जब आप पूरा पंद्रह केजी डालोगे, पूरी पंद्रह वैल्यू डालोगे। लेकिन यहां पे मेरे पास पूरा पंद्रह मैं नहीं डाल रहा, मैं सिर्फ टू बाई फिफ्टीन, मतलब यहां पे टू कैपेसिटी ही भर रहा हूं, तो मेरे पास प्रॉफिट कितना होगा, two by fifteen into twenty four. तो ये मेरा यहां पे क्या बनेगा, प्रॉफिट जो है वो बनेगा। तो टोटल प्रॉफिट कितना आया, twenty five plus forty eight divide by fifteen which is three point two something, yes, then it is a twenty eight point two. मतलब आपका जो ओवरऑल आंसर क्या आया ट्वेंटी एट पॉइंट टू, ये आपका जो है वो प्रॉफिट यहां पे मिल रहा है। तो क्या ये मैक्सिमम प्रॉफिट है या क्या ये ऑप्टिमल आंसर है? ऑप्टिमल आंसर का मतलब क्या है कि बेस्ट आंसर मेरे को फाइंड आउट करना है, लेकिन बेस्ट आंसर यहां पे फाइंड आउट नहीं हो रहा। रीजन उसका क्या है, मैं सिर्फ प्रॉफिट के लिए ग्रीडी था। Let's say मैं सेकंड केस में I am greedy about weight. Greedy about weight का मतलब क्या है, अब मैं ग्रीडी हूं वेट से रिलेटेड, कि मैं अब क्या कर रहा हूं, जिस ऑब्जेक्ट का वेट सबसे कम है मैं उसको सबसे पहले डालूंगा। इसमें हमारे पास क्या मोटिव है, इसका मोटिव क्या है, अगर मैं छोटे छोटे या कम वेट वाले ऑब्जेक्ट्स को बैग के अंदर डालूंगा तो मैं ज्यादा ऑब्जेक्ट्स को डाल सकता हूं। यही एक्चुअल में बेनिफिट हुआ ना कि अगर आपके पास लेट से एक रूम है, रूम की कुछ कैपेसिटी है, अब रूम के अंदर ऑब्वियसली अगर आप लेट से अगर हम क्लासरूम की बात करें, क्लासरूम की कुछ ना कुछ कैपेसिटी है, अब ज्यादा अगर मोटे मोटे स्टूडेंट आएंगे तो ऑब्वियसली नंबर ऑफ स्टूडेंट क्या होंगे, कम। लेकिन अगर आप पतले पतले स्टूडेंट्स को डालोगे या पतले पतले ऑब्जेक्ट्स को डालोगे तो होगा क्या, नंबर ऑफ ऑब्जेक्ट्स ज्यादा एकोमोडेट हो सकते हैं उस रूम के अंदर। तो वही हम यहां पे कर रहे हैं। मेरे बैग के अंदर मैं क्या कर रहा हूं, इस नैपसैक के अंदर अब मैं यहां पे उठा रहा हूं वेट जिसका सबसे कम है। तो यहां पे सबसे कम वेट किसका है, ऑब्जेक्ट थ्री का। तो मैंने ऑब्जेक्ट थ्री को सबसे पहले डाल दिया। जैसे ही ऑब्जेक्ट थ्री को डाला तो यहां पे मेरे को प्रॉफिट कितना मिला, फिफ्टीन प्रॉफिट यहां पे मेरे को मिल गया। और कितना बैग भर गया, बैग जो है वो out of twenty half bag भर गया, मतलब दस भर गया, दस पड़ा है। अब ये बाकी का दस मैं किससे भरूंगा, नेक्स्ट वेट किसका मिनिमम है, फिफ्टीन वाले का, क्योंकि इसका वेट है एटीन, फिफ्टीन। लेकिन मैं पूरा का पूरा यहां पे डाल नहीं सकता क्योंकि मेरे पास सिर्फ दस कैपेसिटी बची है और इसकी कैपेसिटी है या इसका वेट है फिफ्टीन, यानी मैं इसका टेन बाय फिफ्टीन, मतलब मैं इसमें से सिर्फ आपका क्या डाल सकता हूं, फिफ्टीन में से सिर्फ टेंथ ही डाल सकता हूं, तो मेरा प्रॉफिट मेरे को पूरा नहीं मिलेगा, प्रॉफिट मिले मिलेगा ten by fifteen into twenty four. तो इसको आप सॉल्व करोगे तो fifteen plus two forty divide by fifteen which is sixteen, तो टोटल आंसर आएगा आपका थर्टी वन। तो देखो प्रीवियस जो हमने greedy about profit technique use की थी, सिर्फ मैंने उसमें प्रॉफिट के ऊपर कंसंट्रेट किया, यहां पे मैंने सिर्फ वेट के ऊपर कंसंट्रेट किया, तो देखो मेरे पास प्रॉफिट बढ़ गया। तो क्या ये मेरा ऑप्टिमल आंसर है? नहीं, अभी भी मेरा ऑप्टिमल आंसर यहां पे नहीं आ रहा। ऑप्टिमल आंसर कब आएगा? जब आप दोनों की टेक केयर करोगे, मतलब आपने प्रॉफिट को भी अंडर कंसीडरेशन रखा, वेट को भी अंडर कंसीडरेशन रखा। तो दोनों को अंडर कंसीडरेशन रखने का मतलब क्या है कि मैं दोनों के बारे में सोच रहा हूं। तो दोनों के बारे में सोचने के लिए मैं क्या निकालूंगा, प्रॉफिट बाय वेट रेशियो। तो प्रॉफिट बाय वेट रेशियो रख रहे हैं, उससे क्या होगा, मेरे को एक प्रपोर्शन मिलेगा और उस प्रपोर्शन के बेसिस पे ही मैं वैल्यूज को उठाऊंगा। तो ट्वेंटी फाइव बाय एटीन करोगे तो आंसर क्या आएगा, one point three, twenty four by fifteen करोगे तो आंसर आएगा वन पॉइंट सिक्स, और ये करोगे तो वन पॉइंट फाइव। तो ये मेरे पास प्रपोर्शन आ गई किसकी, प्रॉफिट बाय वेट की। तो अब आप थर्ड टेक्निक में क्या करो, I am greedy about both, now I am greedy about both. तो बोथ के लिए हम अब सबसे पहले क्या करेंगे, जिसकी प्रपोर्शन सबसे ज्यादा है वन पॉइंट सिक्स ऑब्जेक्ट टू की, तो सबसे पहले ऑब्जेक्ट टू को उठा लो। ऑब्जेक्ट टू को मैंने इसके अंदर डाल दिया। तो जैसे ही ऑब्जेक्ट टू को इसके अंदर डाला, मेरे को कितना प्रॉफिट मिला, मेरे को चौबीस प्रॉफिट यहां पे मिल गया। और बैग कितना भर गया, पंद्रह जो है वो कैपेसिटी भर गई, बची कितनी, पांच। अब नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट किसको भरेंगे, नेक्स्ट है वन पॉइंट फाइव, क्योंकि वन पॉइंट थ्री लेस है, वन पॉइंट फाइव जो है वो मेरा वन पॉइंट थ्री से बड़ा है, तो मैं वन पॉइंट फाइव मतलब ऑब्जेक्ट थ्री को उठाऊंगा। लेकिन ऑब्जेक्ट थ्री को अगेन मैं पूरा नहीं भर सकता, मैं मेरे पास इसका वेट है टेन, लेकिन कैपेसिटी बची है सिर्फ फाइव, तो मेरे को पूरा प्रॉफिट नहीं मिलेगा, मुझे फाइव बाय यहाँ पे फाइव कैपेसिटी बची है और मेरे को वेट मेरा है इसका टेन, यानी मेरे को हाफ प्रॉफिट मिलेगा। सिंपल सा फंडा है, मेरे को हाफ प्रॉफिट मिलेगा यानी सेवन पॉइंट फाइव। तो twenty four plus seven point five करोगे तो थर्टी वन पॉइंट फाइव। तो देखो तीनों में से सबसे मैक्सिमम कहां पे आ रहा है, थर्टी वन पॉइंट फाइव। तो यानी आपको ग्रीडी अबाउट बोथ he use करना है। तो जब भी आपको क्वेश्चन में आए आपको ये फाइंड आउट नहीं करना, ये टेक्निक से नहीं करना, आपको सिर्फ ग्रीडी अबाउट बोथ ही करना है। ये दोनों तरीके तो सिर्फ मैंने आपको समझाने के लिए बताए थे कि इन दोनों तरीकों से क्या आंसर आएगा, तो आपको ग्रीडी अबाउट बोथ he use करना है। तो देखो इस टाइप के न्यूमेरिकल क्वेश्चन जो है ऑलरेडी आ चुके हैं और आगे भी आने के चांसेस है, तो इसीलिए इसको ध्यान से करना। और अगर हम बात करें यहाँ पे algorithm की, तो देखो algorithm कैसे काम कर रहा है। यहाँ पे थर्ड टेक्निक की हम बात करें तो थर्ड टेक्निक में हम क्या कर रहे हैं, सारे एलिमेंट्स की for I is equal to one to n हमने profit by weight ratio calculate कर ली। देखो यहाँ पे one point three, one point six, one point five, तो इसकी कंप्लेक्सिटी कितनी होगी, सारे एलिमेंट्स की हम profit by weight ratio calculate कर रहे हैं, ऑब्वियसली ऑर्डर ऑफ एन, क्योंकि एन टाइम ही हम करेंगे तो ऑर्डर ऑफ एन। उसके बाद हम क्या कर रहे हैं, सॉर्ट कर रहे हैं। ये देखो ना, सबसे पहले हमने क्या उठाया था, वन पॉइंट सिक्स वाला उठाया था, मतलब ऑब्जेक्ट टू। कैसे उठाया आपने, इंटरनली क्या किया, इसको सॉर्ट किया one point six, one point five, one point three. तो यहाँ पे कौन सा यूज कर रहे हो, सॉर्टिंग algorithm यूज कर रहे हो। तो सॉर्टिंग करने के लिए let's say अगर मैं मर्ज सॉर्ट या क्विक सॉर्ट या फिर insertion sort, bubble sort, multiple sorting algorithm है, हीप सॉर्ट है, तो मैं एफिशिएंट algorithm को यूज कर रहा हूं। तो order of n log n जो है वो मेरा टाइम यहां पे लगेगा, order of n log n मेरा टाइम लगा सॉर्टिंग के लिए। उसके बाद हम थर्ड में क्या कर रहे हैं, अब हम एक को उठा रहे हैं सबसे मैक्सिमम वाले को, उसको बैग के अंदर भर दिया। ये देखो अगर मेरे पास जो कैपेसिटी है m, ये जो टोटल कैपेसिटी है अगर वो ग्रेटर देन जीरो है और अगर वेट उसका लेस देन m है, ये देखो ना जैसे वन पॉइंट सिक्स हमने यहाँ पे यूज किया तो उस टाइम पे मेरी जो कैपेसिटी थी वो twenty, twenty greater than zero है, है और इसका वेट कितना था fifteen, fifteen less than twenty है, है तो हमने क्या किया, उसको भर दिया किसके अंदर, बैग के अंदर। बची कैपेसिटी कितनी बची यहाँ पे पांच थी, और जो मेरा प्रॉफिट कितना हो गया था, प्रॉफिट यहाँ पे ट्वेंटी फोर हो गया था, तो ट्वेंटी फोर प्लस। अब हमने क्या किया, next time m greater than zero, जो मेरी कैपेसिटी कितनी बची फाइव, फाइव ग्रेटर देन zero है, है और यहाँ पे वेट कितना है फिफ्टीन, फिफ्टीन लेस देन नहीं, तो यानी मैं नेक्स्ट केस यूज करूंगा ये वाला, जिसमें हमने क्या किया था, प्रोपोर्शन निकाली थी P I into that is a profit into जो मेरे पास कैपेसिटी बची है फाइव डिवाइड बाय जो भी मेरे पास वेट था टेन इंटू प्रॉफिट, उसका प्रॉफिट कितना था फिफ्टीन। तो ये हमने कैलकुलेट किया तो सेवन पॉइंट फाइव आया। तो ओवरऑल आंसर मेरे को प्लस करोगे तो P plus P ये वाली सारी वैल्यू कैलकुलेट करोगे थर्टी वन पॉइंट फाइव जो है वो आंसर आएगा। तो इसको कैलकुलेट करने में कितना टाइम लगेगा, ऑब्वियसली आप maximum let's say worst case में क्या हो सकता है कि सारे ही ऑब्जेक्ट आ गए, let's suppose कि सारे ही ऑब्जेक्ट जो है वो इसके अंदर आ गए, तब भी आपकी कॉम्प्लेक्सिटी मैक्सिमम से मैक्सिमम ऑर्डर ऑफ एन ही बनेगी। तो ओवरऑल आपका आंसर क्या बन गया, order of n plus n log n plus order of n। तो ओवरऑल आंसर आपका क्या बनेगा, order of n log n, क्योंकि इन तीनों में से सबसे बड़ी जो टर्म है वो क्या है, n log n। So this is the time complexity of knapsack problem. Thank you.